हे गड़े चुनौती 31 दिसंबर तक की है और 31 दिसंबर को सीट शेयरिंग पर अगर बात बन जाती है तो वो जो 37 फीसिदी में हमेशा कहती हूँ आपका वोट बांक एंडिये को मिला लीजे अगर तो भी 45 फीसिदी का वोट बांक है आपका 2019 के हिसाब से बाकी जो वोट मिला वो विपक्ष की पार्टियों को ही मिला तो चुनौती अभी तक मरकरार है आज जो एंडिये का अकड़ा है लोकसभा में वो 323 सीट है और जो विपक्ष है इंडिये एलायन्स या इस्ट इंडिया कंपनी जो भी है वो 142 सीट से है लिजे नहीं लगता है इसमें कोई करा दू अपना इस्ट इंडिया कंपनी की हिस्ट्री और यह विपक्ष की सारी पार्टियां जिनके संसद इलेक्टेड है देश की जनता ने वोट देकर चुना है संसद में बैठते हैं कैन यू इकुएट ओल इस उपोजीशन पार्टिज टू इस्ट इंडिया कंपनी एक कि इस्ट इंडिया कंपनी आपर क्यों आई और उन्होंने क्या किया उन्होंने देश को पीछे ही कर दिया आज क्या जरूरत है हमको हमको एक विक्सित भारत की जरूरत है और यहां पर प्रोग्रेस प्रस्परेटी और विकास की जरूरत है जो हमें प्रदान मंत्री नरंद बदलाव आए दो बार 77 में और 89 में बदलाव आए क्यों आए वह एक तो एमर्जिंसी के लिए दूसरे बूफर्स के लिए दुनों एक करॉप्शन का मुद्धा था वापस 2014 में फिर से करॉप्शन का मुद्धा कॉमन वेल्थ बोलो आदर्श पूलो तूजी त्रीजी कोईल हेलिकॉप्टर सब घोटाला आज ऐसा कोई मुद्धा नहीं इसके लिए मुझे नहीं लगता कि लोगसभा का वह ज्यादा 2024 में बदलेगा नहीं दूसरी बात ये विपक्ष में देखे आज मंद्यप्रदेश में अभी इलेक्शन हुए तो अकिलेश जी के बारे में कमलना जिनने क्या का तो ये सब भूलने बारे में लेकिन उसके बावजूद का 40 प्रतीशत वोट बैंक है जिसे आप भी खारज नहीं कर पाएंगे में काम पर 40 प्रतीशत वोट बैंक है कॉंग्रेस का वो तो बताईएगा वोट शेयर आपको कोई भी कोई भी स्टेट में उनका तीनों जगापर ऑन इन एवरेज कॉंग्रेस 40 परसंट वोट शेयर के साथ कड़ी हुई है मैं देखे जो टीम का कैप्टन ही नहीं है तो टी कि मखेलेगा कैसे यह मुझे लगता एक धका श्टार्ट गाड़ी है चलते दीरे दीरे चलती है मंदिल तक तो नहीं पहुचने वाली जैसे आशुत जी ने का इनके बीच में कॉर्डिनेशन ही नहीं है उद्दव जी के माउथ पी सामना ने क्या लिखा है उन्होंने तो पूरा कृटिसाइस किया और उद्दव जी जाके महां पर दूसरा कुछ बोल रहे हैं तो देखे लोगों को क्या चीए एक स्थिर सरकार चीए मजबूत सरकार चीए और उनको पता है कि एक एलाइंस जो है जो इतने चार मीटिंग और एक साल के बाद अपना कंवेनर नहीं 35 दिसमबर तक अगर सीट शेरिंग पर फाइलाइस कोई नतीजा आ गया है मुझे बताइए कि क्या ये सता रूड गठबंदन के लिए एक चुनौती है देखे हम तो हर एलेक्शन चुनौती के हिसाब से ही लड़ेंगे मजबूती से ही लड़ेंगे हम क्यों उसको ऐसा करे कि हमारे खिलाब स्ट्रॉंग उपोजिशन नहीं है तो हम लूजली लड़े हम तो टाकत लगा की लड़ेंगे हैं तो आशु अमको तो जीतना है ठीक है अब दो हजार चौबीस एक तरफ एंडिया खड़ा एक तरफ एंडिया खड़ा और आप कुछ कहना भी चाह रहे थे कि मुझे लग रहा है गरिमा जी यह नहीं मैं मेरा आशुतोष से सवाल है ओके टू आशुतोष और मैं आउंगे आशुतोष वर्मा आपके परस आशु नहीं मैं आपको कॉंप्लिमेंट करना चाहता था यह जो परंपरा चल गई है कि इस देश के अंदर कि विपक्स को इ अगर उनके महारास के बारे में बात करने लगे किस तरीके सवाथ शिंदे और अजीत पवार के गुट में जूतम पैजार चल रही है तो पर उनको भी अच्छा नहीं लगेगा तो आशू यहां से इंडिया गडबंदन का भविश्य आप कैसा देखते हैं नित्रत्म कौन करेगा लीडर कौन होगा चेहरा कौन होगा सयूज़ा कौन होगा सीच शेरिंग कैसे होगी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कैसे होगा साजार एलिया कैसे होंगी ये छे चुनाती कर हर चीज़ में होगा ये नहीं होगा कि लखनों से आवाज कुछ आएगी कलकता से आवाज कुछ आएगी पटना कुछ बोलेगा और फिर कहेंगे कि हम लोग एक जुट हैं और हमारे अंदर डिमाक्रिसी है डिमाक्रिसी बहुत अच्छी बात है लेकिन जिस ताकट जिस जो भारती जनता पार्टी जिसके सामने आज आज आप चुनाव लड़ रहे हैं तो बहुत ही और्गनाइज़ पोर्स है बहुत ही और्गनाइज पॉलिटिकल पार्टी है वहां एक आदमी के लावा दूसरा आदमी कोई बोलता नहीं है अगर आपको एक नारेटिव का साम कट पाइदा होगा 2024 के तो केसी त्यागी जी क्या ये होता हुआ दिख रहा है आपका सामना 303 सांसदों के साथ खड़ी हुए एक पार्टी से है और आप 28 के 28 भी जब मिल रहे हैं तो 142 सांसद हैं आपके लोकसभा में ये होता हुआ दिख रहे हैं गर्मा जी मैं पहले देना चाहता हूँ कि जो मुझे कहना चाहिए था कृष्णा हैगडे जी विधायक भी रहे हैं सम्मानित हैं और ये भाषा जो है ये लोकतंत्र की भाषा नहीं है मैं आप पे इतने आउरोप लगा सकता हूँ कि आप घर जाके भी परिशान होगे जिस तरह की ट्रीचरी आपने ठाकरे साथ को सरदाज़ने दे करके की है जो आदमी जॉर्ज फरनाडी रामजेट मलानी के साथ महारास्ट में जिसने या अंदोलन खड़ा किया था दल बद करके चोरों के साथ डकैतों के साथ इस मगलब